तो गाइज़ अगर आप एक यूट्यूबर हैं या यूट्यूबर बनने की सोच रहे हैं तो आपको एक बात तो पता होगी कि यूट्यूब पर यूट्यूबर बनने के लिए या यूट्यूब से अर्न करने के लिए, यूट्यूब को मोनोटाइज कराने के लिए 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का जो वैलिड वॉच आवर्स का जो क्राइटेरिया होता है वो कंप्लीट करना पड़ता है। परंतु आप ये सोच रहे होंगे कि हमें तो दो दो साल हो गए काम करते हुए, परंतु हमारे 1000 सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं। वो क्यों नहीं बढ़ रहे हैं वो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा, क्योंकि यूट्यूब ने खुद लॉन्च कर दिया और वो भी हिंदी के अंदर। जी हाँ गाइस, सबसे बड़ी बात तो ये है कि यूट्यूब ने हिंदी के अंदर आपको कुछ गाइडलाइंस प्रोवाइड कराई है कि आप इनकी मदद से अपने सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हैं। गाइज मैं ऐसे हवा हवाई में बातें नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको एक लाइव प्रूफ दिखाऊंगा जिसके जरिए आपको मेरी वीडियो पे विश्वास हो जाएगा कि भाई यार ये बंदा झूठ नहीं बोल रहा है, ये सच बोल रहा है। तो गाइज आप जैसे जैसे मैं बताऊँ आपने ठीक वैसे के वैसे करना है, आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा जो यूट्यूब ने जो लाइनें प्रोवाइड कराई है, जो यूट्यूब ने गाइडलाइन दी है हिंदी के अंदर, वो मैं यहाँ पे साइड में एक स्क्रीनशॉट लगा दूंगा। आप एक बार देख सकते हैं कि इसके अंदर यूट्यूब ने अपनी कुछ लाइनें बताई है, कुछ टिप्स बताई है जिसके जरिए आप अपने 1000 Subscribers कंप्लीट कर सकते हैं। वो टिप्स मैं आपको पढ़ के भी बता देता हूँ कि वो क्या है, यूट्यूब क्या कहना चाहता है और आपको किस तरीके से यूट्यूब पर काम करना है ताकि आपका भी भला हो सके, आपके भी 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो सकें। तो गाइस चलते हैं वीडियो की ओर, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं और मैं बताता हूं कि आप अपनी चैनल के ऊपर अपने 1000 सब्सक्राइबर जो है क्राइटेरिया कंप्लीट कर सकते हैं और वो भी थोड़े से टाइम में ही। ऐसा नहीं कि 6 महीने, 4 महीने, 2 महीने। आप अपनी वीडियो के ऊपर सही, अगर अपने चैनल के ऊपर जिस तरीके से यूट्यूब खुद बता रहा है अपनी वीडियो में वो अप्लाई कर रहे हो। गाइस अगर आप अपने चैनल के ऊपर इन लाइनों का या इन तरीकों का जिस जो यूट्यूब ने बताया इनका प्रयोग करते हो तो हो सकता है, हो सकता नहीं, यूट्यूब ने खुद ने बोला है तो भाई कंफर्म होगा कि आपकी जो वीडियोस हैं, रुकी हुई वीडियोस हैं या फिर आप अपलोड कर रहे हो, वो सभी की सभी वायरल हो जाएंगी। तो गाइज मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं कि यूट्यूब ने क्या गाइडलाइंस दी है और आपको किस तरीके से काम करना है, ये भी आज की इसी वीडियो में मैं बताऊँगा। तो गाइज वीडियो को लास्ट तक वॉच करना, बने रहना एंड तक, ताकि आपको सारी बातें ध्यान से समझ में आ जाए। होने को तो मैं अब दो वीडियो बना सकता हूँ, एक में ये गाइडलाइंस पढ़ के बता दूंगा और एक के अंदर मैं सिर्फ आपको बता दूंगा कि किस तरीके से काम करना है। तो गाइज इससे कोई मतलब वाली बात नहीं है, मैं आपको एक ही वीडियो में शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से बताऊंगा जिससे आपको समझ भी ज़्यादा आएगा और आपकी हेल्प भी अच्छे तरीके से हो जाएगी और आपको दर दर भटकना नहीं पड़ेगा। दर दर का मतलब है अलग अलग चैनल पे भटकना नहीं पड़ेगा आपको। मैं हो सकता है उससे ज़्यादा एक ही चैनल पर प्रोवाइड कराने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि भाई आप एक भाईचारे की तरह हो, आप एक परिवार की तरह हो, तो हम सोचते हैं कि भाई यार हमारे अगर वजह से किसी और का भला होता है तो हमारा कोई लेना देना नहीं है, हमारा कुछ नहीं जाता है, आपका भला होना चाहिए, बस हमें संतुष्टि है। तो गाइस चलते हैं वीडियो की ओर और मैं बताता हूँ कि यूट्यूब ने आपको क्या गाइडलाइंस प्रोवाइड कराई है। तो गाइज आप मेरे साइड में एक स्क्रीनशॉट देख रहे हैं जिसके अंदर मैं आपको जो जो गाइडलाइंस पढ़ के सुनाऊँ वो यूट्यूब ने दी गई है, यूट्यूब द्वारा दी गई है। तो आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। वैसे तो आप खुद भी पढ़ लेंगे, मैं लगाने को ऐसे लगा के और बैठ जाता, दो मिनट आप पढ़ लेते, परंतु मैं बोल के सुना देता हूँ, क्योंकि अगर दो मिनट लगाया तो भी आप पढ़ोगे, अगर मैंने सुना दिया तो आप सुन लोगे, दोनों चीज़ सेम ही है। तो गाइस पहला जो इन जो यूट्यूब ने पहली टिप्स प्रोवाइड कराई है वो है हर दिन शॉर्ट वीडियो पोस्ट करना ज़रूरी है। मतलब हर दिन एक शॉर्ट वीडियो आप अपलोड करो, आप 30 दिन करके देखो, 30-35 दिन करके देखो, आपको पता लग जाएगा कि भाई यार शॉर्ट वीडियो से आपका चैनल कितना ग्रो होता है या फिर आपके चैनल के ऊपर शॉर्ट वीडियो की क्या भूमिका है। और उससे नीचे हर वीडियो का थंबनेल अट्रैक्टिव होना चाहिए, मतलब आपकी जो वीडियो है उसका थंबनेल इतना अट्रैक्टिव होना चाहिए कि लोग आपकी वीडियो पर आने से रहे ना, मजबूर हो जाए आपकी वीडियो पर आने के लिए। उससे नीचे लिखा है हमेशा हाई क्वालिटी कंटेंट डालने की कोशिश करें, मतलब आपका कंटेंट हाई क्वालिटी का होना चाहिए, तभी लोग आपकी वीडियो को देखना ज़्यादा पसंद करेंगे। अपने चैनल को ऑप्टिमाइज़ करें, मतलब अपने चैनल का जो डैशबोर्ड है या अपने चैनल का जो आपका मेन इंट्रो वगैरह है वो इतना अच्छा लिखो और समय समय के अनुसार उसे थोड़ा बहुत बदलाव करते रहो। कंसिस्टेंसी बनाए रखें। कंसिस्टेंसी का मतलब ये है, अगर किसी को समझ नहीं आया तो मैं बता देता हूँ कि जैसे आप रोज़ एक वीडियो अपलोड करते हो तो आपने डेली की एक वीडियो अपलोड करनी ही करनी है कंपलसरी। अगर आप दो दिन में एक वीडियो अपलोड करते हो तो आप दो दिन से ही करो, ये नहीं कि आज कर दी और चार दिन बाद कर दी, फिर दो दिन बाद कर दी, फिर तीन दिन बाद कर दी, या किया ही नहीं कुछ टाइम तक स्किप कर दिया, तो ऐसा नहीं करना है। आपने जो कंसिस्टेंसी अपने चैनल के ऊपर क्रिएट की है उसे मेंटेन रखना है आपको। तो उससे नीचे लिखा हुआ है चैनल प्रमोशन करें। चैनल प्रमोशन का मतलब ये नहीं कि आप बड़े क्रिएटर के पास जाओ और उन्हें बोलो कि भाई मैं मेरा चैनल प्रमोट कर दो, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। नहीं गाइज, आपने ये कुछ नहीं करना है। आपका चैनल प्रमोशन का मतलब यहाँ पे दो मतलब बन जाते हैं, एक तो यूट्यूब खुद प्रमोट करता है वो, और दूसरा ये कि आपने क्या करना है, जो बड़े बड़े क्रिएटर है, जो आपकी कैटेगरी के, जिस कैटेगरी की आप वीडियोस बनाते हो, जो आपकी कैटेगरी बड़े क्रिएटर हैं, उनको आपने फॉलो करना है। फॉलो करने करते हो, ऑब्वियसली बात है, करते हैं, सभी लोग करते हैं। तो आपने फॉलो करते हुए उनकी हर वीडियो पे, उनकी हर कम्युनिटी पे, हर पोस्ट पे आपने अपना कमेंट ज़रूर छोड़ के आना है, ताकि बंदा जाए। जैसे आप मेरी वीडियो पे कमेंट कर रहे हो तो मैं कमेंट तो पढ़ता हूँ ना, जो कोई भी क्रिएटर है उसको कमेंट पढ़ने में बहुत मज़ा आता है। तो गाइस अगर वो कमेंट पढ़ेगा और आपका कमेंट उसकी हर पोस्ट पे, हर वीडियो पे, हर शॉर्ट पे होगा, उसे दिखाई देगा कि यार ये बंदा जो है ना, ये डेली जो कमेंट है करता है, ये हर चीज़ पे कमेंट करता है, चाहे मैं कम्युनिटी अपलोड करूँ, चाहे शॉर्ट, चाहे लॉन्ग, चाहे लाइव, कुछ भी करूँ, पर यह बंदा ज़रूर आता है। तो मेरे साथ ऐसा होता है कि मेरे पास जो बंदा डेली की वीडियो पे, मेरी वीडियो पे डेली कमेंट करता है, तो मैं उससे पर्सनली मिलता भी हूँ। मतलब मिलने का ये नहीं बड़े सेलिब्रिटी है, मेरे मिलने से मतलब ये है कि मैं उसे डीएम करता हूँ इंस्टाग्राम के ऊपर, और डीएम करके मैं उसको गाइडलाइंस प्रोवाइड कराता हूँ। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूँ कि ये ट्रिक्स अप्लाई कैसे करनी है और आपने किस तरीके से अपनी वीडियोस पे व्यू लाने का एक तरीका यूट्यूब ने जो बताया उसके हिसाब से आप कैसे व्यू ला सकते हैं और किस तरीके से ये काम करेगी। तो आपने क्या करना है, जैसे नीचे प्लस वाला आइकन आपको दिखाई दे रहा है यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करने के बाद में आपने सबसे पहले यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद में इसमें पांच ऑप्शन दिखाए गए हैं। बहुत ही सुंदर सी एप्लीकेशन है जिसके अंदर पांच ऑप्शन दिखाए गए हैं, होम, शॉर्ट और प्लस वाला आइकन, सब्सक्रिप्शन एंड you का। तो आपने क्या करना है, बीच वाला आइकन है जो है सबसे बीच में प्लस वाला, तो उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में आपने कोई भी शॉर्ट वीडियो जो है अपलोड कर देनी है। यहाँ से कोई भी एक्स वाई जी आपकी शॉर्ट है वो आपने अपलोड करनी है। जैसे मेरी एक शॉर्ट वीडियो है तो मैं यहाँ पे ये वीडियो अपलोड करता हूँ, तो आपके सामने सिलेक्ट करने के बाद में ये इस तरीके का ऑप्शन आएगा, तो आपने डन कर देना है। डन करने के बाद में थोड़ी प्रोसेसिंग लेगा और प्रोसेसिंग ले रहा है तब तक आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि लोगों तक ये अपडेट पहुँचे जल्दी से जल्दी, क्योंकि इंग्लिश में प्रोवाइड कराया होता है तो इंग्लिश में दिक्कत आती है और होता भी थोड़ा मुश्किल है। हिंदी में प्रोवाइड कराया है तो ये जल्दी से जल्दी वीडियो शेयर करो। तो गाइज इसके अंदर आपको फिर राइट राइट में राइट साइड के अंदर आपको एक टिक वाला आइकन दिया गया, गुड वाला, तो उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में गाइज आपके सामने आपकी वीडियो प्ले होएगी। तो आपने क्या करना है, यहाँ से फिर नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद में गाइज आपके सामने ऐड डिटेल का ऑप्शन आता है। तो गाइज आपने क्या करना है, यहाँ पे इस वीडियो का टाइटल लिख देना है। जो आप टाइटल लिखना चाहते हो वो टाइटल लिख दें और अच्छा सा टाइटल लिखे। यूट्यूब ने पहले बताया कि अपना कस्ट जो अपना वीडियो अपलोड करे हो आप, उसका इतना अच्छा टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन होना चाहिए और थंबनेल इतना अच्छा होना चाहिए कि लोग आपकी वीडियो पर आने से मजबूर हो जाएं। तो गाइज आपने क्या करना है, यहाँ पे अच्छा सा टाइटल लिख देना है। टाइटल लिखने के बाद आपको नीचे विजिबिलिटी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपने क्या करना है, यहाँ से अगर पब्लिक सिलेक्ट है तो आपने क्या करना है, अनलिस्ट पे टैप कर देना है। अनलिस्टेड करके और आपने फिर आपने क्या करना है, यहाँ से अनलिस्टेड कर दिया तो आपने यहाँ से बैक कर लेना है। और बैक करने के बाद में आपको यहाँ पे ऑडियंस का एक ऑप्शन मिलता है, तो उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में अगर ये यस पर सिलेक्ट है तो आपने नो पर सिलेक्ट कर लेना है इसको, no it's not made for kids पे सिलेक्ट करके और बैक कर लेते हैं। बैक करने के बाद में गाइस आपने क्या करना है, अपलोड शॉर्ट का ऑप्शन आपके सामने दिखाया गया है, तो अपलोड शॉर्ट वाले ऑप्शन पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में गाइस आपकी जो शॉर्ट वीडियो है वो अपलोड होना शुरू हो जाएगी। तो गाइस आपने इस तरीके से अपनी वीडियो को अपलोड कर देना है और अपलोड करने के बाद में अब मैं आपको बताता हूँ कि मेन ट्रिक अप्लाई कहाँ से होती है। तो गाइज आपने फिर से सारा कुछ बैक करके और अपना यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में राइट साइड के अंदर आपको यू वाला ऑप्शन दिखाई दिया गया है, आपका जो चैनल का लोगो है वो छोटा सा दिखाई दिया गया है, तो उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में गाइज आपके सामने यहाँ पे आपकी चैनल का लोगो और आपके चैनल का नाम लिखा हुआ आ गया है। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाई दे रही होगी, इससे नीचे तीन जो ऑप्शन दिखाए गए हैं, स्विच अकाउंट, गूगल अकाउंट और टर्न ऑन इनकोग्निटो। तो आपने क्या करना है, टर्न ऑन इनकोग्निटो पे टैप करना है। टैप करने के बाद में आपके सामने एक नया इंटरफेस जो है ओपन हो जाता है और इस इंटरफेस के अंदर आपको यूट्यूब के अंदर सर्च वाला बार दिखाया गया तो आपने सर्च वाले पे टैप करना है। टैप करने के बाद में आपने यहाँ पे लिखना है जिस तरीके का आप कंटेंट अपलोड कर रहे हो, चाहे वो फिर कम, जो आपकी कॉमेडी वीडियो है, चाहे व्लॉग है, चाहे टेक्निकल संबंधी एक्स वाई जी जो आपका कंटेंट है उससे रिलेटेड आपने सर्च करना है। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ कॉमेडी कॉमेडी वीडियो। तो मैंने यहाँ पे कॉमेडी वीडियो लिख के और सर्च कर लिया। सर्च करने के बाद में यहाँ पर इस तरीके की वीडियोस आ चुकी हैं। तो गाइज़ ये देख सकते हैं आप कुछ तरीके कुछ इस तरीके की वीडियोस आपके सामने यहाँ पर आई है। तो जिस वीडियो के व्यू सबसे ज़्यादा है उसको आपने क्या करना है, उसके सामने आपको उसका टाइटल लिखा गया है उस वीडियो के नीचे और उसके सामने आपको तीन डॉट दिखाए गए हैं। तो आपने तीन डॉट पर टैप करना है। टैप करने के बाद में छोटा सा इंटरफेस ओपन होता है, उस पर शेयर का ऑप्शन दिखाया गया है। तो आपने शेयर वाले पे टैप करके और आपने इसकी लिंक को जो है कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में आपने फिर से उन तीन डॉट पे टैप करना है। टैप करने के बाद में आपके सामने फिर से एक वही छोटा इंटरफेस ओपन होगा और शेयर वाले पे टैप करना है। टैप करने के बाद में अब आपके सामने आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है वाई टूल, जो आपको प्ले स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। तो आपने उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, उसमें शेयर कर देना है इस वीडियो को। तो शेयर करने के बाद में इस वीडियो का यहाँ पे बायोडाटा आ गया, डिटेल्स आ गई है। यहाँ से आप उसका जो टाइटल है वो कॉपी कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन कॉपी कर सकते हो, थंबनेल डाउनलोड कर सकते हो, या हैशटैग्स डाउनलोड कर सकते हो, कीवर्ड डाउनलोड कर सकते हो, एक्स वाई जी जो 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 यूट्यूब के अंदर सिस्टम होता है वो सारा कुछ आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइज आपको क्या करना है, यहाँ से कॉपी टाइटल कर लेना है। टाइटल कॉपी करने के बाद में अब आपने क्या करना है, आपकी जो गूगल नोट्स वाली एप्लीकेशन होती है आपको ओपन कर लेनी है और उसके अंदर एक नया जो टैब है वो ओपन कर लेना है।
Let's understand why AI is.
ओपन करने के बाद में अब आपने एक लिंक कॉपी किया और एक टाइटल कॉपी किया है। लिंक पहले पेस्ट करना है, उसके बाद दो स्पेस देने आपने, फिर आपने टाइटल पेस्ट कर देना है, फिर आपने एक जो स्पेस देना है और फिर आपने इस तरीके से गाइज पांच वीडियो जो ऊपर ऊपर की पांच वीडियो होती है ऊपर की ऊपर की, तो आपने क्या करना है, उन वीडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद में सेम प्रोसेस करना है, आपने उसकी लिंक कॉपी करनी है। लिंक कॉपी करने के बाद में आपने उसको एप्लीकेशन में शेयर करना है। एप्लीकेशन में शेयर करने के बाद में उसका टाइटल कॉपी कर लेना है। और इस तरीके से आपने क्या करना है, आपके सामने पांच वीडियो के जो लिंक्स और टाइटल है वो यहाँ पे कॉपी हो जाएंगे। जैसा कि यूट्यूब ने बताया कि यूट्यूब के अंदर बताया गया है कि भाई आपने यूट्यूब के अंदर वीडियोज़ के अंदर थोड़ा थोड़ा चेंजमेंट करना है, कुछ नया ट्राई करना है, कुछ और अच्छा करना है, तो आप नया ट्राई कर सकते हो। आपने क्या करना है, इसको पूरे को सिलेक्ट करके और सिलेक्ट सिलेक्ट करके और कॉपी का पेस्ट आएगा आपके सामने, तो आपने कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद इस एप्लीकेशन को कर देते हैं बंद। और बंद करने के बाद में आपने चलना है अपने Yt Studio एप्लीकेशन के अंदर और उसमें जाने के बाद में आपने कंटेंट वाले ऑप्शन पे टैप करना है। टैप करने के बाद में आपके सामने कुछ नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा और इस इंटरफेस के अंदर आपने वो वीडियो ढूंढनी है जो आपने अनलिस्ट करके छोड़ी थी। जैसे ये वीडियो अनलिस्ट करके छोड़ी हुई थी तो इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में आपके सामने पेंसिल वाला आइकन दिखाया गया है तो उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में गाइज आपने क्या करना है, यहाँ पे टाइटल को नहीं छेड़ना है, डिस्क्रिप्शन वाले ऑप्शन पे टैप करना है। टैप करने के बाद में आपने इसमें डिस्क्रिप्शन होता है जो पाँच हज़ार शब्दों का लिखा जाता है, तो आपने क्या करना है, सबसे नीचे चले आना है। सबसे नीचे आने के बाद में यहाँ पे जो हैशटैग्स आपने लगाए होते हैं इसके अंदर अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर, उससे जस्ट ऊपर आपने स्पेस देके और वहाँ पे जो आपने जो अपना नोट्स में से जो सारा कुछ पांच वीडियो का टाइटल और जो लिंक कॉपी की है वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद में आपने यहाँ से बैक कर लेना और ऊपर राइट साइड के अंदर सेव का ऑप्शन दिखाया गया और आपने यहाँ से इसको सेव कर देना है। सेव करने के बाद में गाइज आपकी जो ट्रिक है फाइनली वो अप्लाई हो चुकी है, क्योंकि यूट्यूब ने बोला था कुछ इस तरीके का नया अप्लाई करो। तो गाइज मैंने आपको एक नया अप्लाई करा दिया है और इस तरीके से यूट्यूब ने बोला था कि आपकी वीडियो जो है ग्रो हो जाएगी। तो गाइज ये तरीका बेस्ट है, मेरे को बेस्ट लगा तो मैंने आपको बता दिया। तो गाइज इस तरीके से आप भी अपनी वीडियो को वायरल करा सकते हैं, ग्रो करा सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी है या वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।